जी नमस्कार साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम, राधे राधे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो नॉन स्टूडेंट के लिए अत्यंत इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आपकी बहुत सारी डिमांड चल रही थी कि नॉन स्टूडेंट किस प्रकार तैयारी करे जो फ़र्स्ट ईयर में है, ठीक है। चाहे आप बीए कर रहे हो, बीएससी कर रहे हो, बीकॉम कर रहे हो, और यदि आप नॉन स्टूडेंट हो तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है और मैं बताने वाला हूं कि किस प्रकार आप एक अच्छी परसेंटेज बना सकते हो, क्योंकि आपके पास में बहुत सारा टाइम है। तो यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, क्योंकि यहाँ पर क्लासें भी कंडक्ट करवाई जाती हैं। बहुत सारी क्लासें चैनल पर डाल रखी हैं, टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वहाँ पर भी आपको बहुत सारे नोट्स मिल जाते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो अपन को पता होना चाहिए कि जो नॉन स्टूडेंट है राजस्थान यूनिवर्सिटी में और बाकी जो यूनिवर्सिटी है ना, उनमें भी लगभग लगभग सेमेस्टर लागू हो चुका है, ठीक है। लेकिन सेमेस्टर लागू होने के बाद भी आपकी एक एक साथ ही एग्जाम ली जा रही है, दो टुकड़ों में नहीं ली जा रही, ठीक है। तो आपकी जो एग्जाम है राजस्थान यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट है उनकी एग्जाम में कब लगेंगी? अप्रैल, मई या जून में, ठीक है। एक या दो महीने तक आपकी है ना जो एग्जाम ही चलती हैं, क्योंकि बीच में छुट्टियां भी आ जाती हैं। तो आपके जितने भी पेपर हैं उनको एक बार ही लिया जाएगा, ठीक है। जो रेगुलर स्टूडेंट है उनके तो क्या है, सेमेस्टर दो बार दिए, और उनमें जैसे छह सब्जेक्ट है मान लीजिए उनके पास में, तो उनको तीन सब्जेक्ट सेमेस्टर फर्स्ट में लग रहे हैं और तीन है ना जो सेमेस्टर सेकंड में लग रहे हैं। लेकिन आपके क्या हो रहा है कि एक साथ जैसे छह सब्जेक्ट है मान लीजिए आपके तीन मुख्य सब्जेक्ट होंगे आपके पास में जिनके छह पेपर हैं, तो उन छह पेपरों को एक साथ लिया जाएगा। एक साथ का मतलब एक दिन में नहीं, एक बार में, एक महीने में टाइम टेबल डिसाइड कर लेगी यूनिवर्सिटी और उसके अनुसार लेगी। तो उसी के अनुसार अपन को काम करना है। यानी आपके पास में कम से कम तीन महीने बचे हुए हैं, तीन महीने बेस्ट तैयारी के लिए प्रॉपर हैं। अब अपन के पास में दो प्रकार के स्टूडेंट भी हैं, ठीक है। ऐसे स्टूडेंट जो 80 प्लस परसेंटेज बनाना चाहते हैं और ऐसे स्टूडेंट जो पास होना चाहते हैं क्योंकि उनकी अपनी समस्या होगी या आ, वे कंपटीशन की तैयारी कर रहे होंगे या फिर उनका माइंडसेट अलग काम कर रहा होगा, 50 से 60 परसेंटेज के बीच में बनाना बनाना चाहते हैं वो। लेकिन 50 और 60 परसेंटेज कॉलेज में कम नहीं होती है, ठीक है। तो दोनों ही तरीकों से मैं बताऊंगा आपको कि ये थोड़ा कठिन मार्ग है और आपको पता है जो कठिन मार्ग होता है ना वो आपको ज़्यादा प्रॉफिट देता है, ये थोड़ा सरल मार्ग है। तो सबसे पहले इसकी बात कर लेते हैं इस प्रकार के स्टूडेंट की। यदि आप 80 प्लस परसेंटेज बनाना चाहते हो, थोड़ा मैं इसको मिटा देता हूँ ताकि थोड़ी आसानी हो जाए थोड़ा सा। यदि आप 80 पर, प्लस परसेंटेज बनाना चाहते हो तो आपको ये तीन सॉरी पांच चीजें आपको अपनानी होंगी। पहली चीज है आप बुक्स को पढ़ो, क्योंकि आपके पास में तीन महीने हैं और अदर कंपटीशन की तैयारी नहीं कर रहे हो तो बुक्स को बढ़िया तरीके से पढ़ो। यहाँ पर एक प्रॉफिट तो आपका ये होगा कि कंपटीशन में जो भी कंटेंट आता है, जो भी सामग्री आती है, जीके उके जो भी है, वो इन तीन सालों में, ग्रेजुएशन के जो तीन साल होते हैं उनमें कवर हो जाता है। तो बुक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कॉलेज में भी अच्छी परसेंटेज बन जाएगी और जो कंपटीशन है उसमें भी आपको काफी सारा लाभ होगा, बहुत लाभ होता है फ्रेंड्स। मैंने ग्रेजुएशन की है, मैं आगे भी अभी भी पढ़ रहा हूँ, आगे की जो उच्च लेवल की जो तैयारियां होती है वो करता हूँ, लेकिन मैंने पर्सनली पाया है कि जो कॉलेज की जो सब्जेक्ट है यदि उनको बढ़िया तरीके से पढ़ लिया, उनके एक बारी नोट्स बना लो ताकि आप जब आगे तैयारी करो तो फिर पेपर अच्छे से निकाल सको। तो बुक्स पढ़ो, उसके है ना जो अपने नोट्स बनाओ, क्योंकि आपके पास में तीन महीने हैं तो आप बढ़िया तरीके से नोट्स बना लो प्रॉपर तरीके से, क्योंकि अपने हाथों से बनाए हुए नोट्स बहुत काम देते हैं। क्योंकि वैसे तो मटेरियल बहुत सारे हैं, जो मटेरियल होता है, जो बुक्स होती हैं वो तो बहुत सारा पड़ा हुआ है मार्केट में, ले लो, लेकिन अपने हाथ से नोट्स बनाओगे तो ज्यादा चीजें आपको क्लियर होंगी, ठीक है। पांच सालों के पेपर को देखना है, पांच सालों के पेपर यदि आप देखते हो तो आपको पता लग जाएगा किस प्रकार क्वेश्चन पूछता है, और रिपीट होते हैं, बहुत ज्यादा रिपीट होते हैं क्वेश्चन, बड़े क्वेश्चन ज्यादा रिपीट होते हैं, ठीक है। लिखने का अभ्यास करना है क्योंकि लिखना इंपॉर्टेंट है, तभी आप एनर्जी शिक्षक के माइंड में प्रभाव छोड़ पाओगे, अन्यथा प्रभाव नहीं छोड़ पाओगे। आपको सब कुछ आता है मान लीजिए और आप लिख ही नहीं पा रहे हो, पूरे जो क्वेश्चन है उनको जितना उसने उन्होंने बोला है पेपर में उतना ही नहीं लिख पाए, लिखने की स्पीड धीमी है, हैंड राइटिंग ठीक नहीं आती है, तो लिखने का अभ्यास करना, रिवीजन करना है, जितना पढ़ा है उसका रिवीजन करना बहुत जरूरी है। यदि आप रिवीजन नहीं करोगे तो फिर वहां पर कैसे लिख पाओगे। तो यदि आप इन सारी की सारी चीज़ों को फॉलो करते हो तो 80 प्लस बनाने से आपको कोई रोक नहीं सकता है। और यहाँ से कंपटीशन की तैयारी भी आपकी बढ़िया हो जाती है, क्योंकि अधिकतर स्टूडेंट यही गलती करते हैं कि वो ग्रेजुएशन लेवल में जो सब्जेक्ट होते हैं उनको बढ़िया तरीके से डीपली नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये तो 80 प्लस का रास्ता हो गया। अब अपन आते हैं जो कंपटीशन की वजह से नो कोचिंग वोचिंग कर रहे हैं और शॉर्टकट अपना रहे हैं, उनके लिए पास हो जाओगे, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, ठीक है। यदि आप पढ़ोगे तो पास हो जाओगे, ठीक है। सीरीज पढ़ना, देखो सीरीज में शॉर्ट चीजें दे रखी होती हैं, डिटेल से चीजें दे नहीं रखी होती, क्योंकि आपको पता है 500 प्लस पेज की बुक आपको 100 पेजों में मिल जाए, और वो भी छोटे-छोटे पेजों में, तो आपको पता है कि कितनी सीमित चीजें सीरीज में होती हैं। तो यदि सीरीज को भी यदि पूरा पढ़ते हो तो पास हो जाओगे, कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। दूसरा, 5 सालों के पेपर, 5 सालों के पेपर तो आपको देखने ही पड़ेंगे। यदि इनको भी बढ़िया तरीके से करते हो तो ये पेपर, ये जो क्वेश्चन होते हैं वो रिपीट हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन एक अभ्यास करना है, लेखन कला अच्छी होनी चाहिए ताकि उसको प्रभावित कर पाओ, क्योंकि वहां पर आप नहीं होंगे, आपकी कॉपी होगी। रिवीजन करना है, रिवीजन के बगैर कुछ भी नहीं हो पाएगा। तो आप अपने हिसाब से देख लेना, क्योंकि सीरीज में सीमित चीजें आती हैं। और आप एक चीज और कर सकते हो, जैसे 5 सालों के पेपर आपने देख लिए और सीरीज लेकर आ गए, तो सीरीज में जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दे रखे हैं उनको छांट लो और बुक से पढ़ लो, बुक से जो वो क्वेश्चन दे रखे हैं उनके नोट्स बना लो, तो उससे काफ़ी आपको फायदा होगा। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। यदि इनको सही तरीके से आप फॉलो करते हो तो दोनों के लिए लाभ होगा, ठीक है। दोनों प्रकार के स्टूडेंट में लिए तो बराबर हैं, आपके माइंड सेट पर निर्भर करता है कि आप किस प्रकार चीज़ों को देख पा रहे हो, ठीक है। ये तरीका बिल्कुल अच्छा है क्योंकि आपके पास में बहुत सारा अभी टाइम बचा हुआ है, तो इनको बढ़िया तरीके से पढ़ सकते हो। यदि ये अपनाना चाहते हो तो आप अपना सकते हो। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अब मुझे किस टॉपिक पर वीडियो बनानी चाहिए कमेंट बॉक्स में लिखना न भूले। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।